Students, हम Second Year Physics Chapter 12 के Numerical Problems को स्टार्ट कर रहे हैं मैं आपको recommend करूँगा कि आप वीडियो end तक देखें इस वीडियो में सिर्फ मैं 12.1 को solve करूँगा बाकी जो Numerical Problems हैं वो उनके links उनकी वीडियो जो हैं इस वीडियो के हतम होने पर आपको स्क्रीन पर भी नजर आ जाएंगी और उनके links जो हैं वो description में भी मुझूद है मैं आपको recommend करूँगा कि आप थोड़ी patience रखें राम से Numerical को समझें फ्रोड़ टाइम ज़रूर लगेगा इन Numericals में लेकिन आपको एक तो समझ आ जाएगी दूसरा आप believe करें कि ये वीडियो जो हैं बिल्कुल data friendly है इसमें आपका time तो लगेगा लेकिन आपका data ज्यादा consume नहीं होगा इवन अगर आप 1080 पे भी देख रहे हैं स्टार्ट करते हैं 12.1 numerical problem को इसमें हमें क्या बताया गया इसमें हमें बताया है कि हमारे पस दो charges है जो बिल्कुल एक जैसे हैं और उनके बारे में जो information हमें बताई गई है उसको जरा note कर लेते हैं दोनों के दरमें जो फासला है दोनों के centers के दरमें यहां से मतलब start करें आप तो ये फासला जो है that is nearly 10 cm बलके exactly 10 cm बताया गया और दोनों के उपर charge की मिगदार हमें बताईए है दोनों charges के उपर charge की मिगदार जो है वो 20 µ है यानि ये charge भी 20 µ क है ये भी 20 µ क है उसके बाद हमें बताया गया है कि दोनों का mass भी एक जैसा है इसका mass भी 10 g है और इसका mass भी 10 g है जब identical कहा दिया तो इसका मतलब है कि सब कुछ एक जैसा है अब हमने फाइंड क्या करना है हमने देखना है compare करना है कि इनके दर्मयान जो coulum's force है जानि जो charges के दर्मयान जो force होती है उसके magnitude को compare करना है जो आपने masses के दर्मयान force पड़ी हुई है कि काइनात में हर दो masses एक दूसरे को attract करते है उस force के साथ आपने compare करना है charges वाली force को यानि एक तो इनके दर्मयान force इस वज़ा से है कि दोनों के उपर यह charge मुझूद है 20 µाइक्रोकूलम का उसकी वज़ा से जो force चार्ज की वज़ा से उस force को compare करना है दोनों के masses के दर्मयान जो force of attraction है gravitational force उसके साथ स्टार्ट करते हैं data लिखना शुरू करते हैं numerical जितना भी मुश्किल हो कभी घबराना नहीं है पहले सबसे पहले काम यह होता है कि आप data लिखें उसके बाद बागी सोचें तो दोनों masses चूंके identical हैं तो आप लिखें m1 is equal to m2 identical है यानि बराबर है कितना है 10 gram के equal आपको बताया गया है 10 gram को अगर आप kilogram में convert करें क्यूंके mass का unit जो है वो actual unit वो kilogram होता है system international में तो आपको thousand से डिवाइड करना पड़ेगा क्यूंके kilo thousand के बराबर होता है तो ये thousand से डिवाइड करके gram से kilogram में चला गया आपके पास answer आ गया 0.01 kilogram दोनों masses का उपर ये mass उसके बाद charge की बात कर लें दोनों charges भी identity कर लें एक जैसा charge है q1 is equal to q2 which is equal to 20 micro coulomb micro कितना होता है 10 raise to over minus 6 होता है 20 multiplied by 10 raise to over minus 6 आ जाएगा आगे आप इसको थोड़ा cancel करके 2 multiplied by 10 raise to over minus 5 कर सकते हो लेकिन आप तो और पर ऐसे करते नहीं है क्योंकि इसी तरह conventionally इसको use करते है कर लें तो आप cancel करेंगा तो ये 2 multiplied by 10 raise to over minus 5 भी आ जाएगा अब आप जो है दोनों के दिमान फासला है वो उसमें वो तो एक ही फासला है वो कितना है that is 10 centimeter इसको meter में convert करना हो एक centimeter में 100 centimeter होते हैं तो 100 से divide करेंगे तो ये meter में आ जाएगा which is equal to 0.1 meters अब आगे आजाएं आप force find करने पर अब बलके आपने find क्या करना है पहले वो लिखने अलेक्रिक force को आप compare करने जा रहे हैं gravitational force से यानि दोनों की ratio जो है वो आपने find करनी है यहाँ पर आपका basic target यह हो तो सबसे पहले दो तरीके हो सकते हैं electric force और gravitational force का formula लिखी उपर नीचे cancellation हो सकती है लेकिन वह मैं इसलिए नहीं करूंगा कि मैं B के paper में सिरफ एक चीज़ पूछी हो electric force पूछी हो जा gravitational force इसलिए हम यह वाला method इस्तमाल करेंगे सबसे पहले electrical force find कर लें f of e का क्या formula होता है electrical force का that is equal to k q1 q2 over r square k की value put करें k coulombs constant है 9 multiplied by 10 raise power 9 के equal होता है q1 कितना है दोनों ही 20 multiplied by 10 raise power minus 6 के equal है q1 की जगा भी 20 multiplied by 10 raise power minus 6 q2 की जगा भी 20 multiplied by 10 raise power minus 6 units इस step में लिखने की ज़रूरत नहीं वरना आपके लिए ये काम काफी मुश्किल हो जाएगा अब क्या करें r की जगा 0.1 put करें r का square है तो 0.1 का square आ गया ये सारी चीज जो आपने calculator में solve कर लेनी है पुट कर लेनी है calculator में जब आप calculator में put करोगे तो आपके पास final answer आएगा 360 force है तो force का unit जो है वो newton होगा अब आप gravitational force भी सी तरह find कर लो कोई मुश्किल नहीं है उसके लिए सिर्फ क्याने फार्मूला थोड़ा सा change होगा g m1 m2 over r square values put करोगे आप 6.67 into 10 raised power minus 11 आगया m1 की जगह आप क्या put करने जा रहे हो 0.01 m2 की जगह 0.01 r square की जगह आप क्या put करोगे 0.1 का square सारी values put करके आपके पास जो answer आने वाला है that is equal to 6.67 into 10 raised power minus 13 यानि देखें कि electrical force तो दोनों के दर्मियान काफी ज्यादा आई है यहां पे ज्यादा है लेकिन gravitational force जो है इसके साथ 10 raised power minus 13 आ रहा है इसका मतलब है यह बहुत कम है लेकिन force है तो साथ force वाला unit जो है वो newton लाजमी लगेगा तो यह आपके पास gravitational force आ गई अब आपने main चीज़ तो दोनों की ratio find करनी है तो ratio के लिए आप यहां आ जाएं लिखें f of e over f of g f of e की value उपर आ जाएगी 360 f of g की जगह आपके पास आ गया इतना आया 6.67 into 10 raise to power minus 13 अब आपने इनको divide कर लेना है जब आप divide करोगे तो आपके पास answer final आएगा 5.4 into 10 raise to power 14 अब जो है अभी आपने जाना नहीं है क्योंकि अब numerical भी आपने देखना है और 12.2 पर मैंने वीडियो अपलोड नहीं की वह नहीं हो लिएगा 12.3 से करूंगा क्यूंकि 12.2 exam के लिए हास से इतना अब यहां पर forces हैं तो forces का unit क्या होता है Newton तो यहां पर अगर आप Newton लगा जैते हो तो गड़बड यह हुनी है कि यह सही नहीं होगा और आपके number कट जाएंगे उसकी वज़ा यह है कि ऊपर भी Newton आएगा force का unit में और नीचे भी Newton आएगा और यह दोनों Newton Newton से cancel हो जाएगा तो यह जो answer होगा यह unit less होगा इसके कोई unit नहीं होगे अगर आप unit लिखोगे आपके marks कर जाएंगे